Hello students, class 10, this is video 9 of the chapter The Making of the Global World. काफ़ी पार्ट हमने इसमें पढ़ा कि जो फोर्ड था, जो गाड़ी कार निर्माता कार निर्माता क्या करती थी जो कंपनी, तो फोर्ड की जो फोर्ड द्वारा अपनाई गई जो उत्पादन पद्धति थी वो जल्दी पूरे अमेरिका में अपनाई जाने लगी। Fordist industrialist practice soon spread in the US. पूरे अमेरिका में फोर्ड द्वारा बनाई गई ये औद्योगिक पद्धति को लोगों ने अपनाया और उद्योगपतियों ने। They were also widely copied in Europe. और 20 के दशक में, ट्वेंटी सेंचुरी में पूरे यूरोप में भी इसकी नकल की जाने लगी। मास प्रोडक्शन लोवर्ड कॉस्ट और मास प्रोडक्शंस वृहद उत्पादन पद्धति, यानी बहुत ज़्यादा पैमाने पर जब इसका उत्पादन होने लगा, प्रोडक्शन ज़्यादा हुआ तो लोअर कॉस्ट, तो उसकी जो कॉस्ट है वो कम हो गई और प्राइस ऑफ इंजीनियर गुड और इंजीनियरिंग आधारित जो चीज़ों की लागत जो थी उसकी कीमत में कमी आ गई। जो भी इंजीनियरिंग से रिलेटेड उत्पादन वस्तुएँ थी उनकी कीमतों में तेज़ी से कमी आने लग गई थैंक्स टू हायर वेजेस, बेहतर वेतन के चलते। क्योंकि हमें याद होगा जब लगातार हमने ये देखा कि किस तरह से असेंबली लाइन को अपनाकर, जैसे स्लॉटर हाउस में मीट को लेने के लिए लोगों को कतार में लगना पड़ता था, उसी को फॉलो करते हुए हेनरी फोर्ड ने कार का निर्माण किया। पर इसमें हालाँकि समय की बचत हुई, पैसे की बचत हुई, लेकिन लगातार काम करने के कारण जब उन वर्कर्स को रेस्ट नहीं मिलता था तो उसमें बहुत सारे वर्कर्स ने काम छोड़ दिया था। एक तो उनको वेजिस उतना नहीं मिलता था, तो फाइनली फोर्ड ने उनकी वेजिस को डबल कर दिया था, हमें याद होगा। तो जब ऐसा कुछ हुआ तो बेहतर वेतन के चलते अब बहुत सारे मजदूर भी कार जैसी टिकाऊ उपभोक्ता वस्तुएँ खरीद सकते थे। जैसे फाइनली हुआ ऐसा कि मोर वर्कर्स जो thanks to higher wages, higher wages के कारण मोर वर्कर जो थे could now afford to purchase the durable consumer goods. टिकाऊ वस्तुओं को, एक कार जैसी टिकाऊ वस्तुओं को अब हायर इनकम के कारण एक कॉमन वर्कर भी खरीद सकता था। नहीं तो वैसे क्या होता था कि कार बहुत महँगी होती थी और वेतन कम होने के कारण एक पुअर वर्कर तो सोच भी नहीं सकता कि वो कभी कार में बैठ के घूमेगा। और वैसे भी अमेरिका में जिस हिसाब से फोर्ड कार का उत्पादन हो रहा था, इतना तेज़ी से इतनी ज़्यादा मात्रा में कार का वहाँ मैन्युफैक्चर्ड हुआ कि उसकी जो कीमतें थी कम बढ़ कम हो गई थी। और दूसरा, वहाँ पर जो वर्कर्स थे जो काम करते थे उनका जो वेतन है वो दुगना हो गया था। तो सिमिलरली ये बहुत अच्छा सिंबल अच्छा संकेत मिला अमेरिका में कि अब एक मध्यम वर्गीय व्यक्ति भी आसानी से कार को, कार जैसी टिकाऊ वस्तु को खरीद सकता था। इन द यूएस, तो इसमें बहुत सारी टिकाऊ वस्तुएँ खरीद सकते थे वो। 1919 में अमेरिका में 20 लाख कारों का उत्पादन हुआ कह रहा है। 1919 में 5 मिलियन, इन 1929 अमेरिका में 20 लाख कार और जो 1929 में 50 लाख हो गया। It means similarly was a spurt in the purchase of refrigerator, और इस तरीके से उसके साथ बहुत सारे लोगों ने फ्रिज खरीदा, वहाँ पर वॉशिंग मशीन खरीदी, रेडियो खरीदे, ग्रामोफोन खरीदे, ग्रामोफोन प्लेयर खरीदे, all the system of hire purchase. और जैसे ये बहुत सारी चीज़ें थी, ये सब चीज़ें हायर परचेज व्यवस्था के तहत खरीदी जाती थी, क्योंकि जो हायर परचेज, अब वो उच्च हायर परचेज जो व्यवस्था थी उसके तहत वो आसानी से इन चीज़ों को आप खरीद सकते थे, क्योंकि उनके वेतन में तेज़ी से बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ था। इसी तरीके से अगर हम बात करें व्यवस्था के तहत, ये यानी लोग ये सारी चीज़ें कर्जे पर खरीदते थे। हायर परचेज में जो रैपिडली वीकली अगर हम देखें तो, तो अक्सर हम देखते थे तो वो जो चीज़ें खरीदते थे, जो व्यवस्था होती थी उनके लिए, ये कर्जे पर खरीदते थे और उनकी जो कीमत होती थी वो वीकली या मंथली इंस्टॉलमेंट में चुकाई जाती थी। तो ये जो भी फ्रिज खरीदते थे या टीवी खरीदते थे या ग्रामोफोन खरीदते थे, जो भी वो खरीद रहे थे रेफ्रिजरेटर, वो एक मंथली इंस्टॉलमेंट में भी खरीद सकते थे, मासिक किस्त दे के, किस्त के आधार पर। जो डिमांड थी, हम देख सकते हैं रेफ्रिजरेटर की जो डिमांड्स थी, वॉशिंग मशीन और अन्य जो उपकरण थे were also be fuelled by a boom and the house construction and home ownership finance once again the loan. और मकानों के निर्माण और निजी मकान की जो संख्या थी उसमें वृद्धि हुई। अब डेफिनेटली भाई अगर किसी का अपना मकान होगा तो अपने मकान में कोई भी फ्रिज, टीवी, सोफा ये रखना चाहेगा। तो अपना निजी मकान, जब लोगों के अपने निजी मकान के उपकरणों की मांग में इजाफा हुआ तो घरों का निर्माण और खरीदारी भी कर्जे पर ही की जा रही थी। जो ओनरशिप थी मकान की, जो ओनरशिप थी वो भी लोग लोन पे कर रहे थे। एंड 1920 के टाइम पर the housing and consumer boom of 1920 की बात करें, created the basis of the Prosperity in the US large invest और इस तरीके से जो आवास और निर्माण, जो कंस्ट्रक्शन हो रहा था, इससे क्या हुआ? अमेरिका में संपन्नता संपन्नता आ गई और आधार पैदा हो गया। संपन्नता का आधार पैदा हो गया था। Large investment in housing and household flood एक बाढ़ जैसी आ गई वहाँ पर। घरेलू ज़रूरत की चीज़ों में निवेश से रोज़गार की मांग क्या हो गई? बढ़ गई। And created a cycle of higher employment और क्या हुआ? लोगों को रोज़गार मिला। उनकी इनकम भी बढ़ी, रोज़गार तो मिल, मिला ही मिला और उनकी क्या हुई? इनकम भी बढ़ गई। और राइजिंग कंजप्शन लोगों का उपभोग का स्तर बढ़ा, डिमांड बढ़ी, मोर इन्वेस्टमेंट, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने लगे और उनकी एम्प्लॉयमेंट बढ़ने के साथ साथ उनको इनकम भी मिली। 1923 की बात करें, जो अमेरिका था, US resume exporting capital to the rest of the world, यानी कि अमेरिका शेष विश्व को पूंजी का निर्यात दोबारा करने लगा, यानी पूरी दुनिया को पूंजी का निर्यात करने लगा, एक्सपोर्ट करने लगा पूंजी को, and became the largest overseas lender, और वह दुनिया में सबसे बड़ा कर्जदाता देश बन गया, यानी दुनिया में दूसरे देशों को कर्ज देने वाला सबसे बड़ा देश अमेरिका बन गया। एंड यूएस इंपोर्ट, और यूएस अमेरिका ने क्या किया, अमेरिका द्वारा आयात और पूंजी निर्यात ने, यानी कि कुछ चीज़ें वो इंपोर्ट करता था और कुछ चीज़ें एक्सपोर्ट करता था, कैपिटल का एक्सपोर्ट करता था, तो यूरोपीय को जो यूरोपियन की जो अर्थव्यवस्था थी एक्सपोर्ट से बूस्टेड यूरोपियन जो recovery and world trade and become growth over the next six year, यानी कि अमेरिका द्वारा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करने से कैपिटल के जो यूरोपीय इकोनॉमी थी उसमें एक यूरोपीय इकोनॉमी को एक संकट से उबरने में मदद करी। यूरोपियन को रिकवरी मिली क्योंकि यूरोप के बहुत सारे देश की जो इकोनॉमी थी वो डाउन हो चुकी थी और अमेरिका द्वारा कैपिटल को एज ए लोन देने से यूरोप के बहुत सारे देशों को काफ़ी मदद मिली विश्व व्यापार में। तो इस तरह से अगले छः साल में विश्व व्यापार व आय वृद्धि दर में काफ़ी सुधार आया। लेकिन अगर हम बात करें all this however proved too good to last, लंबे समय तक कायम नहीं रह पाई ये स्थिति। This proved too good to last by 1921 में the world would plunge into depression. Twenty में आते आते दुनिया में एक आर्थिक संकट में फंस गई जिसे दुनिया में पहला कभी अनुभव नहीं, क्योंकि 1921 में एक रिसेशन आया, मंदी का दौर आ गया, जब लोगों के पास रोजगार नहीं था, सारी अमेरिका की कंपनियाँ बंद होने लगी, और किसानों के पास आय के कोई साधन नहीं थे, लोगों की परचेसिंग पावर नहीं थी। अब जो लोग बैंक में लोगों के पास पैसा रखने के लिए नहीं था तो अमेरिका की कई बैंक बंद हो गए। तो अमेरिका में मंदी आने से इसका असर जहाँ पर पहले अमेरिका दुनिया के उन देशों को लोन दे रहा था और उनकी अर्थव्यवस्था को ठीक करने का प्रयास कर रहा था, वहीं अमेरिका में ठीक रिसेशन के आने से दुनिया के और देशों में इसका बहुत गहरा असर पड़ा, हम कह सकते हैं। तो अगर हम ग्रेट डिप्रेशन के बारे में पढ़ें, महामंदी के बारे में, तो ग्रेट डिप्रेशन बिगेन अराउंड 1929। जो ग्रेट डिप्रेशन था, महामंदी, वो 1929 में शुरू हुई एंड लास्टेड, और कब तक रही, टिल मिड 1930 तक। ड्यूरिंग द पीरियड, और इस काल तक 30 के दशक के मध्य तक बनी रही, 30 तक। ड्यूरिंग दिस पीरियड, इस दौरान दुनिया के ज़्यादातर हिस्सों के उत्पादन, द मोस्ट पार्ट, दुनिया के ज़्यादातर हिस्सों में ये अनुभव किया गया एक कैटेस्ट्रॉफिक, कैटेस्ट्रॉफिक हम कह सकते हैं ज़्यादातर हिस्सों में एक भयानक गिरावट, एक हम कह सकते हैं कैटेस्ट्रॉफी, एक आपदा जिसे हम कह सकते हैं कैटेस्ट्रॉफिक डिक्लाइन। प्रोडक्शंस में, उत्पादन में, उत्पादन ज़्यादा नहीं हुआ। रोजगार में, रोजगार ज़्यादातर कंपनियां बंद हो गई तो लोग बेरोजगार हो गए। आय में अब ज़्यादातर लोग बेरोजगार हो गए और जो लोग बचे कुचे भी थे उनको आय नहीं मिल रही थी उतनी जितनी मिलती थी। एंड ट्रेड, व्यापार में। Exact timing and impact of depression, अगर हम इनकी बात करें, एग्जैक्ट जो टाइमिंग है, अगर हम देखते हैं इस मंदी के समय और सब देशों में एक जैसा नहीं था। तो हमने देखा कि रोजगार था, इनकम थी और ट्रेड था, इसमें बहुत ही भयानक रूप से जो गिरावट आई थी, कैटेस्ट्रॉफिक, भयानक कह सकते हैं, बहुत भयानक रूप से एक आपदा, एक डिक्लाइन, गिरावट महसूस की गई। और जो मंदी का दौर था वो सभी देशों में एक जैसा नहीं था, असर सब देशों में एक जैसा नहीं था। लेकिन आमतौर पर ऐसा माना जाता है कि कृषि क्षेत्र समुदाय पर, बट इन जनरल ऐसा माना जाता है एग्रीकल्चर रीजन, कृषि क्षेत्र में और कम्युनिटीज में, सामुदायिक क्षेत्र में वर्स्ट इफेक्ट, इसका सबसे बुरा असर पड़ा। ऐसा इसलिए हुआ था, this was because the fall in agriculture price, क्योंकि जो कृषि में थी शायद कीमतें बहुत कम हो गई थी, किसानों को उतना मूल्य सही मिला नहीं, ज़्यादा भारी और ज़्यादा समय तक कमी बनी रही। एक तो कृषि की कमी भी थी और दूसरा, उसकी जो कीमतें थी उसमें भी कमी बनी रही इंडस्ट्रियल गुड्स के मुकाबले में। जो डिप्रेशन था, जो मंदी का दौर अगर हम देखें इसमें, depression was cause by the combination of several factor. इस महामंदी के कई कारण थे। The depression was cause by combination of several factors. उन कारणों में ऑलरेडी सीन how fragile, हम देख सकते हैं कि युद्ध, तो जिसमें युद्ध हुआ, विश्व अर्थव्यवस्था कितनी कमजोर थी। इसको हमें ज़्यादा अनुभव करने की ज़रूरत होगी कि जिसमें दुनिया में वर्ल्ड वॉर लड़ा जा रहा था, इवन ब्रिटेन ने भी अमेरिका से लोन लेके इस युद्ध में भाग लिया था, तो कितना ज़्यादा गिरावट आई होगी इंग्लैंड में, वहाँ की अर्थव्यवस्था में। तो जो इकोनॉमी थी, वर्ल्ड की जो इकोनॉमी थी, हम अगर बात करें विश्व अर्थव्यवस्था बहुत कमजोर थी। पहला कारण यह था, फर्स्ट जो रीजन था, एग्रीकल्चर ओवर प्रोडक्शन। एग्रीकल्चर का ओवर प्रोडक्शन कर दिया, एक प्रॉब्लम बनी रही कृषि अति उत्पादन की समस्या। और इससे क्या हुआ, जब ज़्यादा उत्पादन हो गया, this made worse by falling agriculture, बहुत ही ज़्यादा नीचे जो एग्रीकल्चर के प्राइजेस बहुत नीचे चले गए जब प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हुआ। एज प्राइस स्लम्ड, और इस तरीके से जैसे ही कृषि उत्पाद की गिरती कीमतों के कारण स्थिति क्या हुई, प्राइस स्लम्ड नीचे आ गए। एंड एग, तो इससे क्या हुआ, एग्रीकल्चर इनकम डिक्लाइन, एग्रीकल्चर की इनकम थी डिक्लाइन हो गई। और farmer try to expand production, और फार्मर क्या करने लगे, कीमतें गिरी और किसान की आय भी घटने लगी। जो किसान की आय होती थी, farmer try to expand production and bring a large volume of produce to market, और इससे क्या हुआ, कीमतें गिरी और किसान की आय भी घटने लगी और आमदनी बढ़ाने के लिए किसान उत्पादन बढ़ाने का प्रयास करने लगे ताकि कम कीमत पर ही सही लेकिन ज़्यादा माल पैदा करके वे अपनी आय का स्तर बनाए रखे। अब कीमतें भले ही कम ही थी कृषि की, लेकिन वो और ज़्यादा उत्पादन करने लगे, जिससे कि ज़्यादा उत्पादन करने से कीमत भले ही कम मिलेगी लेकिन उसके एक अपना स्तर बनाए रख सकें, जिस कारण से वो। और इससे क्या हुआ, they worsen the glut in the market, बाजार में कृषि उत्पादन की आमद और बढ़ गई, पुशेस डाउन प्राइस, और इससे कीमतें और ज़्यादा नीचे चले गई। अरे भाई, बहुत क्विंटलों के हिसाब से बाजार में गेहूं आने लगा, इतना गेहूं आने लगा कि उतने ग्राहक कस्टमर्स मिले नहीं, इस कारण से उत्पादन जब ज़्यादा हुआ तो इसकी कीमतें और ज़्यादा कम हो गई। ठीक किसानों की सोच से विपरीत हुआ, खरीदारों के अभाव में कृषि उपज पड़ी पड़ी सड़ने लग गई थी। फार्म प्रोड्यूस रोटेट कह रहे हैं, जो फार्म के प्रोड्यूस थे बेटा वो सड़ने लग गए, rotted for a lack of buyer, बिना खरीदारों के। अब खरीदार तो थे नहीं, उत्पादन ज़्यादा था तो वहां पर ऐसे ही सड़ने लग गया सारा अनाज। दूसरा कारण क्या था, 1920 के टाइम पर मैनी कंट्रीज़ बल बहुत सारे देशों ने अमेरिका से finance their investment through loans from US. युद्ध लड़ने के लिए हम समझ सकते हैं कि यूएस से अमेरिका से कर्जा लेकर अपनी निवेश संबंधी ज़रूरत को पूरा किया था, क्योंकि वो क्या कहता है, फाइनेंस इन्वेस्टमेंट करने के लिए। While it was often extremely, जब हालात अच्छे थे तो अमेरिका से कर्जा जुटाना बहुत आसान था, क्योंकि अमेरिका के हालात अच्छे थे। It was often extremely easy to raise loan. America में भी सबको लोन दे रहा था उनकी अर्थव्यवस्था सुधारने के लिए। अमेरिका की कंडीशन सब अच्छी थी। ओवरसी यूएस ओवरसीज लैंडर्स, यहाँ तक कि संकट के संकेत मिलते ही, लेकिन जैसे ही अमेरिका ने तो दुनिया के और देशों को भी कर्जा दिया था, लेकिन संकट का संकेत मिलते ही अमेरिका उद्यमियों के होश उड़ गए। जो यूएस ओवरसीज लैंडर्स थे, पैनिक्ड, वो पैनिक हो गए, उनके होश उड़ गए। At the first sign of trouble, खतरे का आभास उन्हें हो गया था। जब उत्पादन बहुत ज़्यादा हो रहा था, खरीदार नहीं मिल रहे थे, उद्योग सारे बंद हो गए थे, लोगों के पास आय के कोई साधन नहीं थे, बैंकों में बैंकों की अर्थव्यवस्था लड़क लड़खड़ा गई। In the first half of 1928 की अगर हम बात करें, विदेशों में अमेरिका का कर्जा एक अरब डॉलर था। जो विदेशों में अमेरिका का कर्जा था वो एक अरब डॉलर करीब था। Overseas loan amount to over one billion. As a year later it was on the quarter of the amount. ये कहता है साल भर के भीतर एक कर्जा घटकर केवल एक चौथाई रह गया था। Year later it was one quarter, एक चौथाई हो गया था। कंट्री दैट डिपेंड क्रूशियली, जो देश अमेरिका के कर्जे पर सबसे ज्यादा निर्भर थे उनके सामने गहरा संकट आ गया। वो country that depend crucially on the US, US पर डिपेंड है ना, यूएस से लोन लिया था बहुत सारे देशों ने अपनी अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए। एंड टाइम पर 1920 में अमेरिका की जो अर्थव्यवस्था थी वो खुद ही जब बैक होने लगी तो अमेरिका ने एंड टाइम पर, उन्हें क्या पता था कि अमेरिका ऐसे टाइम पर इन देशों के लोगों से लोन वापस मांग लेगा अपना loan. The withdrawal of US loan, और भले ही सब देशों में एक जैसा प्रभाव न पड़ा, पड़ा हो, country depend crucially, the withdrawal of US loan affected much of the rest of the world though in different way. सब देशों में एक जैसा प्रभाव न पड़ा, लेकिन अमेरिका में पूंजी के लौट जाने से पूरी दुनिया पर असर जरूर असर जरूर पड़ा अलग अलग तरीकों से। In Europe it led to the failure of some major banks and collapse of currency such as the British pound sterling. Europe में कई बड़े बैंक धराशायी हो गए थे। ये कह रहा है in Europe it led to failure. Europe के देशों में कई सारे some of the major bank collapse, मैंने जैसा बताया अमेरिका में भी कई बड़े बड़े बैंक बंद हो गए, कोलैप्स हो गए, दिवालिया हो गए वो। और कोलैप्स होने से कई देशों की जो मुद्रा की कीमत थी याद रखिएगा इस बात को। तो जब कई देशों में बैंक बंद हो गए तो जो करेंसी का जो मूल्य था, कई देशों की मुद्रा की कीमत जो थी, ये लिखता है कोलैप्स ऑफ़ करेंसी। यूरोप के कई देशों की जो करेंसी थी वो कोलैप्स हो गए, बैंक बंद, कोलैप्स हो, बैंक जब कोलैप्स हो गए वहाँ पर तो करेंसी थी जो ब्रिटिश पाउंड की स्टर्लिंग, वो क्या हो गई एक झटके से, ब्रिटिश बॉन्ड भी नहीं बच पाया इससे, क्योंकि कई देशों की जब मुद्रा की कीमत ही घट गई तो ब्रिटेन की क्या उसमें वो कैसे बच सकता था। ब्रिटेन की जो स्टार्लिंग मुद्रा थी उसकी कीमत भी घट गई। इन लैटिन अमेरिका और इसी तरह से लैटिन अमेरिका और अन्य स्थानों पर कृषि और कच्चे माल की कीमतें जो थी। Elsewhere in intensified slumps in agricultural world, ये कह रहा है जो स्लम्प था एग्रीकल्चर और रॉ मटेरियल जो कच्चा पदार्थ था, एग्रीकल्चर जो था और कृषि उत्पाद, उनकी कीमतें भी बहुत बढ़ घट गई, तेजी से लुढ़कने लग गई थी उनकी raw material price, intensified slump हो गई थी वो। The US attempt to protect the economy, और इसी टाइम पर अमेरिका सरकार इस महामंदी से अपनी अर्थव्यवस्था को बचाने के लिए आयातित पदार्थों पर दो गुना सीमा शुल्क लगाने लग गया। समझ रहे हैं ना आप? द यूएस ने क्या किया अपनी इस इकोनॉमी को बचाने के लिए, अटेम्प्ट प्रयास किया टू प्रोटेक्ट अपनी इकोनॉमी को बचाने के लिए डिप्रेशन मंदी से, जो मंदी का दौर था उससे अपने देश को बचाने के लिए डबलिंग जो इंपोर्ट ड्यूटीज है उनके देशों में जो आयात किया जा रहा है उसका जो ड्यूटीज टैक्स लगाया जाता है उसको डबल कर दिया। Another sub blow to the world, जिससे कि इस, इस, इस फैसले से क्या हुआ, जब ऐसा कर दिया उसने इंपोर्ट पर, जब उसने जो कोई भी देश उस देश में अगर एक्सपोर्ट कर रहा है और उस एक्सपोर्ट पर अगर टैक्स लगा देता है अमेरिका तो क्या होगा, इससे जो विश्व व्यापार था, जो वर्ल्ड ट्रेड था, उसमें क्या हुआ, उसकी कमर ही टूट गई। सब blow to the world trade. That US was also the industrial country. अगर हम बात करें जो यूएस था वो भी एक अनदर ऑल्सो इंडस्ट्रियल कंट्री था। औद्योगिक देशों में भी मंदी का सबसे बुरा असर अमेरिका को ही झेलना पड़ा। जो औद्योगिक देशों की अगर हम बात करें तो उसका जो सबसे बुरा असर होगा अमेरिका को भी झेलना पड़ा। With the fall in price well, और कीमतों में कमी और मंदी की आशंका को देखते हुए अमेरिका बैंकों ने घरेलू कर्जे देना बंद कर दिया। देखो एक भारत जैसी स्थिति हो रही थी, जैसे अभी यहाँ पर टू ट्वेंटी ट्वेंटी में ऐसा हो रहा है, कई सारे बैंक से लोगों को लोन नहीं मिल रहा है, लोगों के रोजगार छिन गए हैं, उद्योग सारे बंद हो चुके हैं, उत्पादन नहीं हो रहा है उतना, तो इस तरह से जैसे हालात अमेरिका में आप समझ सकते हैं। यू क्या किया था? यूएस जो औद्योगिक देश है सेवरली अफेक्टेड इस मंदी से बहुत इफ़ेक्ट पड़ा। जैसे ही कीमतें जो थी फॉल हो गई, कीमतों में कमी और मंदी की आशंका को देखते हुए, और मंदी की तो आशंका उन्हें पहले से ही भाप ली थी, प्रोस्पेक्ट कर लिया था। तो यूएस बैंकों ने डोमेस्टिक जो अपने ही देश के लोगों को घरेलू कर्जे देना बंद कर दिया, जो कर्जे दिए थे उनकी वसूली तेज कर दी। अब जो कर्जे दिए थे डोमेस्टिक लैंडिंग के लिए, उसमें क्या कर दिया, कॉल बैक लोन, और उसको वापस लेने के लिए तेजी से अभियान चला दिया। किसान उपज नहीं बेच पा रहे थे, farmer could not sell their harvest, किसान फ़सल बेचने में असमर्थ थे, एंड हाउस होल्ड वेर रुइंड, और इस तरीके से कारोबार ठप पड़ गए थे। आमदनी में गिरावट आने पर अमेरिका के बहुत सारे परिवार कर्जा चुकाने में नाकामयाब हो गए, ये कह रहे हैं। फार्म को जब जो फार्म्स जो थे वो अपनी सेल नहीं कर पाए अपनी फ़सल को, और हाउस होल्ड सारे जो घर थे परिवार कर्जा हाउस होल्ड वेर रुइंड, वो क्यों बर्बाद हो गए और बिज़नेस सारे ढह गए। फेस्ड विथ फॉलिंग इनकम, और इनकम के गिरने से many household in US could not repay what they had borrowed. जो कुछ उन्होंने पहले बोरोड लिया था, हमें याद होगा कि किस तरह से वो इंस्टॉलमेंट में वो फ्रिज, टीवी, ग्रामोफोन, रेफ्रिजरेटर जैसी चीज़ें ले सकते होंगे और घर भी बना लेते होंगे, ऐसा हमने पढ़ा था। तो अब यहाँ पर ऐसी मंदी आने से अमेरिका के बहुत सारे परिवार वो लोन ही नहीं चुका पाए, क्योंकि बहुत सारे लोग तो जॉबलेस हो गए, कंपनियाँ बंद हो गई, बैंकों ने लोन देना बंद कर दिया। इस वजह से सारे परिवार कर्जा चुकाने में नाकामयाब हो गए, जिसके चलते उनके मकान, कार और सारी ज़रूरी चीज़ें की कुर्की करी, कुर्की हो गई, यानी कि बैंक ने उनकी सारी प्रॉपर्टी को सीज कर लिया। Car and other consumer durable, the consumer prosperity of the 1920s now appeared in a puff of dust. ये खास बात है बेटा, ये कहता है कि 20 के दशक में जो उपभोक्तावादी संपन्नता दिखाई देती थी, हर जगह पर उनकी आय बढ़ रही थी और उन्होंने गाड़ी खरीद लिया थी और टीवी, फ्रिज, ग्रामोफोन जैसी चीजें खरीद सकते थे, और धूल के गुबार की तरह रातों रात काफूर हो गई थी, कह रहा है। इस तरीके से बेरोजगारी बढ़ी तो लोग काम की तलाश में दूर दूर तक भी जाने लग गए थे। The consumer and unemployment soared, जब बेरोजगारी बढ़ी the people trudged long distance in looking for any work they could find, जो कुछ भी उन्हें काम मिलता उसके लिए वो दूर दूर जाने लगे। और इस तरीके से ultimately the US banking system, जो यूएस की जो बैंकिंग प्रणाली थी, लाभ न पा सकने, कर्जा वसूल न कर पाने और जमाकर्ताओं की जमा पूंजी न लौटा पाने के कारण हज़ारों बैंक दिवालिया हो गए। खास बात है ये, यूएस बैंकिंग सिस्टम जो था, बैंकिंग प्रणाली यूएसए की, वो कोलैप्स यानी धराशायी हो गई थी। क्यों? अनेबल टू रिकवर इन्वेस्टमेंट, जो इन्वेस्टमेंट उसने किया था, विनियोग या किसी को लोन दिया होगा, उसको तो वो रिकवर नहीं कर पाई, लोन भी इकट्ठा नहीं कर पाए, एंड रिपेड डिपॉजिटर, और जो जमा करता थे वो भी जमा नहीं कर पाए, और पूंजी न लौटा पाने के कारण thousands of bank repay deposit, जो डिपॉजिटर थे वो रिपे भी नहीं कर पाए और इस तरह से बैंक दिवालिया हो गए वहाँ पर, और फोर्स टू क्लोज, और मजबूर हो गए बंद होने के लिए। कई सारे बैंक बंद हो गए। The number are phenomenal by 1933 over 4000 banks. हम समझ सकते हैं कि 1933 तक 4000 से ज़्यादा बैंक बंद हो चुके थे और 1929 से 32 के बीच में तकरीबन 1 लाख जो भी जो कंपनियां चौपट हो चुकी थी। यद्यपि 1935 की अगर हम बात करें, ए मॉडेस्ट इकोनॉमिक रिकवरी जो थी also under way in most industrial countries में, बट द ग्रेट डिप्रेशन बल। और इस तरीके से समाज में अगर हम देखें, एक औद्योगिक देश में जैसे बहुत सारे इंडस्ट्रियल कंट्री जो थे, जो उनके सामने इकोनॉमिक हम देख सकते हैं, इकोनॉमिक रिकवरी जो थी वह under in most industrial country, औद्योगिक देशों में थी। लेकिन ग्रेट डिप्रेशन जो था, लेकिन जो हम कह सकते हैं मंदी का दौर, समाज में अंतर्राष्ट्रीय संबंध और राजनीति और लोगों के दिलो दिमाग पर उसकी जो छाप पड़ी थी सोसाइटी में, जो ग्रेट महामंदी की जो वाइडर इफेक्ट पड़ा था, वो राजनीतिक या अंतर्राष्ट्रीय संबंध जो थे, जो लोगों के दिमाग में प्रूव्ड मॉरल इंड्योरिंग, वो इतनी जल्दी तो शायद मोर इंड्योरिंग था, मतलब इतनी जल्दी उसकी छाप मिटने वाली नहीं थी। I will understood the chapter. Next I will continue in the video third the rest part की इंडिया और ग्रेट डिप्रेशन। भारत में इसका क्या असर पड़ा होगा उस टाइम में 1929 में, जब अमेरिका जैसा शक्तिशाली देश जो दुनिया को, दुनिया के देशों की अर्थव्यवस्था सुधारने के लिए कर्ज दिए जा रहा था, अमेरिका के नागरिकों की स्थिति इतनी मजबूत थी उस समय, तो वहां पर लोगों को जब लोन न चुका पाने के कारण दुनिया के और देशों में रोजगार तलाशने लगे, उनके पास काम के अवसर नहीं थे, बैंक दिवालिया हो गए, बैंक को मजबूरन बंद होना पड़ा। इस स्थिति, इतनी भयानक स्थिति जब अमेरिका में हो गई थी, हम पढ़ेंगे इन द नेक्स्ट वीडियो कि भारत में इस मंदी का क्या असर पड़ा। Thank you for listening me.